चलो दोस्तों कैसे उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे मेरे न्यू ग्लॉप में आप सबका स्वागत है दोस्तों किसको किसको पहले बताओ किसको किसको चाहिए इत्दम चमकदार अपना फेस लोग पूछें आप आप स्कीन पर क्या लगाते हो कितने भी साूनले हो कितने भी गोरे हो अब तभी मज़ा आता है चलो दोस्तों देखिए मेरा वीडियो आज मैं क्या लगाती हूं आप लोग जरू ट्राई करें और बहिटर विजल्ट पाऊगे तो मेरे बात को जन्यादी को को जरूर अंसिस लिए लागें को आज पर सिह में करने फोड़ी तरप ऐसे लिए आप लोगो भीयार यह वनते आजेएं आताए आप मुल्तानी मिट्टी पीली वाली लेना है यह देखो ले लिया है मैंने पौडर बना लिया आप लोग भी ऐसे पौडर बना लो आपकी मर्जी हो तो गुलाब जल से इसका लेप तयार करें नहीं साधे पानी से लेप तयार करें मैं साधे पानी से तयार करने जारू यह देखो और मैं इसका लिप तयार करके दिखाती हूं मैं कैसे अपने फेस में अपलाई करती हूं दोस्तों मैंने लगा लिया है अब इसको अपने फेस पर अपलाई करती हूं दूस्तों मैंने लगा लिया है इसको अपने फेस पर 20 मिनट रखना है और फेस अपना पोचना है रगड के नहीं पोचना है और उसकी बाद आप एलो बेरा जेल या गुलाब जल लगा के सो सकते हो नाइट में लगाना बहुत अच्छा रहेगा बहुत अच्छा रिजल्ड देगी और सबसे अच्छा रिजल्ड यह देगी वैली स्कीन के लिए जो इसमें इस्ट्रा वैल रहता है यह सोक लेती है और इत्तम टाइट इत्तम चमकदार बनाती है दोस्तों प्लीज आप लोग भी ट्राइ करें और ट्राइ करके देखें एकसा बहता रिजल्ड दोस्तों जब तक के लिए वाई वाई मिलते हूं नेस्ट वीडियो में